चिकित्सक हरुका अनुसार पचिल्व पटक मानिस मा हट अटाटाक हुने संख्या बर्दो छा। नेपाल केई परिप्रेक्षे मा एने हुबने हट अटाटाक को संख्या पहला ब्रीद अवस्तामा पोगे का ब्यक्ति हरुमा देखिन्तो बने। अईले युबा अवस्तामें हट अटाटाक हुने को संख्या बड़ी रहेको छा। हटाटाक हुने का बेविन्न कारण हरु मद्दे युटा प्रमुख कारण हो रगत्मा रहेको कोलिस्ट्रोल को मात्रा खराब हुनु। रगतमा रही को कोलिस्ट्रोल खराब होनुको मोख्य गारण बने कै सुस्त जिवन्साइले नपनाऊने हो। तेसे ले आज येस भीलियों मा हमी तपायों हरुलाई रगतमा कोलिस्ट्रोलको मातरा कीनल खराब होन च neo रा इसलाइ कसरी सोस्तब बनाऊने बन्ने विशेमा छोटो चर्टा गर देछाू। ये जानकारी मुलक सामगरी आमिले मोदुरोग विशेशक्यारूले तयार पार्ण वहेको स्वोध अनुसान्दानला आदार बना रा तयार पारेका हूं। अब लागशं कोलिस्टोल को बारे मा जानकारी ल्रही आमड शरीर को रगतमा कोलिस्टोल दुई किसिम का हुंचन। येवड़ा लो-डेंसिiensी-टी-लिपोप्रोटिन ॅर्थाथ LDL । अर्को हाइ-डेंसिटी लिपोप्रोटिन ॅर्थाथ HDL इ दुई किसिम का कोलिस्टोल मद्दे SDL अर्थाथ High Density Lipoprotein लाए राम्र कोलिस्टोल मानिन चा बने, LDL अर्थाथ Low Density Lipoprotein लाए खराब कोलिस्टोल मानिन चा LDL ને રુગતમા ચિલો પના વૃદી ગરના મદત ગરી રાય કો ઊંંછ જુન વીષતારે રુગત૮ા ખરાબ के कस्तो असर गर्छा बन्ने बारे रगत मा खराब कोली शोल को मात्रा बररी गई मा विश्तारे एसले मोटु का धमनी हरुमा पनी चिल्लोपना जम्मा गराउंदे लई जान्छा मोटु का धमनी हरुमा चिल्लोपना बडे र धागदे गई पची धमनी मा उने रक्त प्रभा मन्द उदे जान्छा धमनी को उरी परी चिल्लोपना अथ जम्मे पची यसले मोटुमा उने रक्त प्रभा अलाई अवरोध गर्न थाल्छा मोटुमा रगत राम्रारी संतार उना नसक दा, मानिशला हटे टेक रहाट इस्टोकुने गर्दाछ खराब कोलिस्टोल को मात्राले कतिपए अवस्तामा तमनी अर्लाई बंद गर्दा मोटुलेने काम गर्ना नसकने अवस्ता आहुदाछ शरीर मा खराब किसिम को कोलिस्टोल के कारणडे उन्छ बन्ने कुरा पहिला जाननु पर्षा। ज्याने जाना सकने यो खराब कोलिस्टोल लाई हम्रोज शरीर मा बन्न दिने वा बन्न नदिने जिम्मा स्वेम हम्रे हो। सरीर मां खराब कोलिस्टुल बन्नु को मख्य कारण मां गलत किसिम का खान पान सुष्ट किसिम को जिवन सिली, ॢ। मलापन और माधकपदार्थ सेवन गर्ने impacto सिली बन्नि मुक्षे मानें छू। किन akt्पी मां खराब कोलिस्टुल को मात्रा बड़ी उने संभावना देखिन छा। मुटु रोग विशेशक्य अरुका अनुशार गलत किशिम को खानपान के कारण आम्रो शरीर माँ खराब किशिम को कोलिशोल बन्ने गर्छा। घुमपान को सेवन गर्ने वेक्ति को सरीर मा पनी खराब कोलिशोल को मात्रा बन्ने शंभावना बड़ी हुन्छ। खराब कोलिस्टोल बन्ने सम्भावना बर्दे जान्छा। एता मदिराको सेबन गर्ने बेक्ति मा पनी खराब कोलिस्टोल बन्ने सम्भावना बड़ी उन्छा। खराब कोलिस्टोल बन्ने सम्भावना बर्दे जान्छा। खराब कोलिस्टोल बन्ने बन्ने सम्भावना बितार्दे जान्था। अपनाओनों मख्यों पाए हो तेसे इले शरीर मां खराब कोलिस्ट्रोल को मात्रा लाई कम गरे राम्र कोलिस्ट्रोल को मात्रा बढ़ाउने हो बने आपनों खानपिन को सैली लाई संदै शुष्त बनाऊनू पर्शा खानपेन मा चिल्लो, पीरो, नुनिलो जस्ता खानेकुरा को मात्रा कम गरेरा अरियो तरकारी, अरियो सलाद, मौसम अन्सार को फल्पुल ताजा खानेकुरा खानू पर्छा एस तेई नियमेत रूप मा कसरत गरने बानी पनी बसालनू पर्छा चीशो माउसम ठा वा बाईर चीशो ठा बने रा मलिंग वाकमान निस्कान अफ्ट्ळा रबायेमा गरवित्र वसे रा गरना शकीने कसरत, बयाम र लियोग गरना शकीन छा शरीर मा खराब को लिश्योल को मात्रा क्ये कारान ले बर्षा रा इसलाइ कसरे नियेंत्रान गर्ना सकिन छा भने रा आमिले तैयार पारे को यो जानकारी मुलक विडियो तपाइलाई कस्तो लागो। आमिलाई प्रतिक रिया दिना नविट सिनु होस। आगामित दिन मा पनी एसते किसिम को जानकारी मुलक विडियो लिये रा उपस्तित हुने ने छाउं। हाउस्ता नमस्कार।